जूले बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो ये है क्लास सेकंड हिंदी की क्लास। तो बच्चों, कल हम लोग पढ़ रहे थे अपना काम, ठीक है? तो ये कहानी आधा पढ़ी है तो आज हम यहाँ से शुरू करेंगे। आप लोग देखिए पेज नंबर सिक्सटी सिक्स पे। तो सबसे पहले आज दिनांक है उनतीस नौ दो हज़ार इक्कीस। तो आप लोग देखिए यहाँ पर, सुखिया, आप चूल्हा फूको। तो सुखिया ने बोला अपने आ, अपने पति से कि आप क्या करना है आपको यानी चूल्हा फूको यानी जो चूल्हे पर उसने चूल्हा का मतलब है जो हम जिसमें हम क्या बनाते हैं खाना बनाती है ठीक है? चूल्हे पर हम क्या बनाती है खाना बनाती है ठीक है? तो आप चूल्हे को फूको ठीक है? तो मधु चूल्हा फूकते हुए आप क्या करूँ? तो इसके बाद मधु ने यानी उसके पति ने चूल्हा फूकते हुए बोला कि आप क्या करूँ, ठीक है? तो इसके बाद सुखिया तो उसकी पत्नी ने बोला, आप डेगची को नीचे उतारो यानी नीचे उतर लो, ठीक है? तो आपने चूल्हे पर जो डेगची रखी थी, यानी डेगची का मतलब है जो बर्तन रखी थी, उसको आप नीचे उतार लो, ठीक है? मधु डेगची उतारते हुए ये तो गर्म हो गया है। तो इसके बाद मधु ने यानी उसके पति ने डेगची को यानी बर्तन को नीचे उतारते हुए बोला, ये तो गर्म हो गया है, ठीक है। सुखिया, आप बाल्टी में उसका पत्नी पानी पलट लो। तो इसके बाद उसकी पत्नी ने बोला कि आप इस जो गर्म पानी है उसको एक बाल्टी में इसका यानी पानी पलट लो। यानी इसका मतलब है उसने बोला कि आप डेगची में से पानी पलट लो, यानी दूसरे बर्तन में पलट लो बोला, ठीक है। मधु, इसके बाद मधु ने बोला, बाल्टी में पानी पलट पलट कर आप क्या करूँ? तो इसके बाद मधु ने डेगची में से पानी दूसरे बर्तन बाल्टी में डाल डाल दिया और इसके बाद बोला, आप क्या करूँ? ठीक है। तो सुखिया तो उसकी पत्नी ने बोला हँसते हुए, ठीक है, आप ना लो, पानी गर्म ही, मधु नहाता है, ठीक है। तो इसके बाद मधु के पत, यानी उसकी पत्नी ने बोला हँसते हुए, ठीक है, आप ना लो, यानी पानी गर्म है, आप ना लो, ठीक है, माधो नहाता है। इसके बाद वो आ, महादो उस गर्म पानी से नहाता है, ठीक है। इसके बाद माधो यानी उसकी पति ने बोला, गर्म पानी से नहाने में बड़ा मज़ा आता है। यानी जो ना गर्म पानी पानी से नहाने के लिए क्या आता है? बड़ा मज़ा आता है, ठीक है। तो सुखिया यानी उसकी पत्नी ने बोला, खिलखिलाती हुई यानी मुस्कुराती हुई यानी खिलखिलाती हुई बोला, गर्म पानी से नहीं, अपना काम स्वयं ही करने में, करने से मज़ा आता है। यानी गर्म पानी से नहाने में मज़ा नहीं आता है, यानी अपना काम स्वयं ही, यानी स्वयं का मतलब खुद, यानी जो का, जो अपना काम है वो स्वयं यानी खुद करने में बड़ा मज़ा आता है। ठीक है बच्चों तो यही पर आप लोगों का कम कहानी समाप्त होती है। तो इसमें हमें यह शिक्षा मिलती है कि जो अपना काम है वो दूसरों को नहीं बोलना चाहिए, यानी खुद करना चाहिए, यानी जो अपना खुद काम खुद करने से क्या आता है, बड़ा मज़ा आता है। ठीक है बच्चों तो यहीं पर आप लोगों का कहानी समाप्त होती है। तो इसको आप लोग अच्छे से, इस कहानी को अच्छे से पढ़िए। तो इसमें आप लोगों को कुछ पूछना है या आप लोगों को इसमें कुछ समझ में नहीं आए आए होंगे तो प्लीज़ आप लोग मुझे कॉल करके या मैसेज करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो कल हम करेंगे इस चैप्टर का लघु उत्तरीय प्रश्न यानी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन करेंगे। तो आज के लिए आप लोग इस कहानी को अच्छे से पढ़िए, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर जो इस कहानी में जो वर्ड्स मीनिंग है, शब्द अर्थ है, वो आप लोगों को अच्छे से अपनी बुक पे लिखना है, ठीक है। यानी स्कूल कॉपी पे आप लोगों को अच्छे से लिखना है और इसके साथ साथ इसको वर्ड्स मीनिंग सब आप लोगों को क्या करना है, याद करना है, ठीक है बच्चों। तो कल हम फिर मिलेंगे। Bye bye, take care, thank you.